तो आज हम dragon ball anime से एक perfect z fighter बनाएंगे। अब perfect z fighter सुनते ही कुछ नाम याद आ जाते हैं, जैसे goku, vegeta, Gohan, jiren, Frieza. लेकिन आज हम परफेक्ट को एकदम परफेक्शन की ओर ले जाएंगे और इनसे भी अच्छा जी फाइटर बनाएंगे। अब dragon ball से एक perfect z fighter बनाने के लिए हम gods of destruction, supreme kais, angels और ओमनी किंग को हम इंक्लूड नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी इसमें स्पीड, पावर और IQ के साथ फाइटर की फॉर्म, ट्रांसफॉर्मेशंस और एबिलिटीज जैसे ही 13 पैरामीटर्स को ध्यान में रखकर हम एक perfect z fighter बनाएंगे। और हाँ, मैं पहले ही बता दूं कि एक फाइटर को सिर्फ एक ही पैरामीटर में इंक्लूड करेंगे, नहीं तो लगभग सारे पैरामीटर्स में goku ही आ जाएगा। और एक और बात, इस वीडियो में Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball Super, DBS Broly और dbs super hero movies ही इंक्लूडेड होंगी, मतलब कि सिर्फ कैनन पार्ट ही इंक्लूडेड होगा। तो मांगा और जीटी फैंस कृपया अपना ज्ञान अपने पास ही रखना। तो perfect z fighter बनाने से पहले मैं एक बात बता दूं, when my videos goes live your hands should subscribe। अब perfect z fighter बनाने के लिए अच्छी बॉडी तो होनी ही चाहिए, मतलब अच्छी फॉर्म होनी चाहिए। अब बहुत अच्छी फॉर्म्स है, जैसे vegeta की super saiyan blue evolution, Goku की मास्टर ultra instinct, गोहान की बीस्ट गोहान, broly की लेजेंडरी super saiyan फॉर्म। लेकिन इन फॉर्म को पाने के लिए ही इतनी ज्यादा ट्रेनिंग करनी पड़ती है। तो अगर इनसे ऊपर अगर हमें जाना होगा तो फिर हमारा perfect z fighter तो ट्रेनिंग ही करता रह जाएगा। लेकिन अपने पास एक परफेक्ट फॉर्म है जो इतनी बढ़िया है कि कम ट्रेनिंग में ही ज्यादा एडवांटेज दे देती है, क्योंकि वो फॉर्म है फ्रीजा की गोल्डन फ्रीजा फॉर्म, जिसे पाने के लिए फ्रीजा को सिर्फ 4 महीने लगे थे। और हम मांगा इंक्लूड नहीं कर रहे, लेकिन तुम्हें पता ही होगा कि फ्रीजा फॉर्म क्या कर सकती है। इसीलिए अपने perfect z fighter की फॉर्म होगी गोल्डन फ्रीजा फॉर्म। अब देखो, रेस और फॉर्म में ज्यादा अंतर नहीं है, लेकिन फिर भी रेस किसी भी एक कैरेक्टर की फिक्स होती है, लेकिन फॉर्म चेंज होती रहती है। इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे goku और उसका बेटा गोहान है, दोनों सैयन रेस के ही, लेकिन इनके फॉर्म्स के पाथ अलग अलग है। तो हमने अपने perfect z fighter के लिए फॉर्म या फिर फॉर्म का पाथ तो चूज कर ही लिया। तो अब अपने perfect z fighter की रेस भी देख लेते हैं। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसेस हैं dragon ball सीरीज में, जैसे नमेकियंस जिनके पास रीजनरेटिव हीलिंग पावर्स के साथ साथ हाई IQ भी होता है, फिर एंड्रॉइड्स जिनके पास अनलिमिटेड Stamina होता है, फिर माजिन्स जिनके पास मैजिक और ड्यूरेबिलिटी भी होती है। लेकिन अपने perfect z fighter को एक ऐसी रेस चाहिए जिनके रग रग में फाइटर की स्पिरिट हो। अगर उनके हाथ की एक नस काट कर खून निकाल भी ले तो वो खून भी ताताकाई ताताकाई बोले। तो वो रेस और कोई नहीं बल्कि सैयन रेस है। तो देखो, सैयन का एक एडवांटेज तो ये है कि वो हर फाइट्स के बाद स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं, जो हमारे perfect z fighter को बहुत अच्छी तरीके से सूट करेगा। लेकिन अब इसमें भी एक ट्विस्ट है, क्योंकि अपने पास दो तरीके की सैयन रेसेस हैं dragon ball universe में। एक तो अपने goku vegeta की यूनिवर्स 7 वाली सैयन रेस और एक काबा और कोलिफा की यूनिवर्स 6 वाली सैयन रेस। तो देखो, यूनिवर्स 6 के जो सैयंस हैं उनकी रेस, देखो मैं पावर की बात नहीं कर रहा, उनकी रेस यूनिवर्स 7 के सैयन से अच्छी है, क्योंकि यूनिवर्स 6 वालों को बस खुजली महसूस करनी पड़ती है और वो super saiyan बन जाते हैं।
मतलब नेचुरली ही यूनिवर्स 6 के जो सैयंस थे वो यूनिवर्स 7 के सैयंस से थोड़े एडवांस थे, इसीलिए अपने परफेक्ट जी फाइटर की रेस होगी यूनिवर्स 6 की सैयन रेस। तो मैं पिछली परफेक्ट शिनोबी वाली वीडियो में सेंसे मतलब कि गुरुजी को भूल गया था, तो जिसने पिंड कमेंट नहीं देखा तो मैं बता दूं हमने परफेक्ट शिनोबी का सेंसे अपने परविशेष जिराया सेंसे को चूज किया था। तो अपने परफेक्ट जी फाइटर का सेंसे कौन होगा वो भी देख लेते हैं। तो dragon ball में बहुत सारे अच्छे सेंसे थे, जैसे गोकू के ग्रैंडपा गोहान, कोरिन, मिस्टर पोपो, कामी, जिन्होंने गोकू की स्किल्स को नेक्स्ट लेवल पहुंचा दिया। फिर इनसे भी अच्छा सेंसे था पिकोलो, जिसने गोहान को सड़क से उठा के स्टार बना दिया। लेकिन उससे भी अच्छा सेंसे dragon ball verse में था और वो है मेरे फेवरेट, तुम्हारे फेवरेट मास्टर रोशी, जिन्होंने गोकू, क्रिलिन और गॉड यामचा को ट्रेन किया है। और तो और मास्टर रोशी की ट्रेनिंग के तरीके भी बहुत अच्छे थे, जिनसे उनके स्टूडेंट्स ट्रेनिंग के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी समझते थे और तो डिसिप्लिन भी रहते थे। इसीलिए हमारे परफेक्ट जी फाइटर के सेंसे मास्टर रोशी ही होंगे। तो नेक्स्ट पैरामीटर है स्पीड। तो देखो मैं पहले ही क्लियर कर दूं, इंस्टेंट ट्रांसमिशन टेक्निक है ना कि स्पीड। तो बहुत सारे फाइटर्स थे जिनकी स्पीड बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी, जैसे फ्रीजा, vegeta, goku, हिट। देखो गोकू और हिट बिना इंस्टेंट ट्रांसमिशन और बिना टाइम स्किप के भी फास्ट थे, लेकिन इनसे भी फास्ट एक फाइटर था डिस्पो, जिसकी स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा थी, ऐसा एनिमे में दिखाया गया है। तो अपने परफेक्ट जी फाइटर की स्पीड होगी डिस्पो जैसी। अब नेक्स्ट पैरामीटर है iq। मैं बैटल iq की बात नहीं कर रहा, वो कॉम्बैट एडेप्टेबिलिटी का पार्ट है। तो अब iq के लिए हम गोकू को तो सिलेक्ट करेंगे नहीं। तो देखो बहुत सारे स्मार्ट फाइटर्स थे जैसे पिकोलो, क्योंकि पहली बात तो वो एक नमेकियन है जिन्होंने dragon ball बनाई है, तो ऑब्वियसली वो स्मार्ट होंगे। फिर उसने नेल और कामी को भी एब्जॉर्ब किया था और वो दोनों भी नमेकियंस थे। लेकिन जहां iq होगा वहां साइंटिस्ट का नाम तो आएगा ही। तो दो ऐसे साइंटिस्ट थे dragon ball यूनिवर्स में, जिसमें से एक तो सच्चाई के साथ था बुल्मा का बाप डॉक्टर ब्रीफ, जिसने कैप्सूल कॉप का इन्वेंशन किया, और वहीं दूसरा साइंटिस्ट था डॉक्टर गेरो, जिसने एंड्रॉइड्स और सेल बनाया, वो भी जी फाइटर्स के डीएनए से, और तो और रेड रिबन आर्मी को बैकएंड से भी संभाला था। लेकिन इनसे भी ऊपर दो ऐसे कैरेक्टर्स थे जिनका iq पूरे dragon ball यूनिवर्स में सबसे ज्यादा था। लेकिन उससे पहले iq parameter के कुछ ऑनरेबल मेंशंस भी देख लेते हैं, जैसे Frieza, Pepperoni, DBS super hero movie से डॉक्टर हेडो नंबर 1 और नंबर 2। तो फाइनल 2 जिनका iq सबसे ज्यादा है उनमें से एक है गोहान, अपने मेन प्रोटेगनिस्ट गोकू का बेटा, जो नेक्स्ट मेन प्रोटेगनिस्ट बनने का Potential रखता था। साइंस में सबसे ज्यादा स्मार्ट था, स्टडीज में भी गोहान बहुत ही ज्यादा अच्छा था, और तो और वो स्ट्रेटेजीज बनाने में भी बहुत ज्यादा अच्छा था, इसीलिए वो टूर्नामेंट ऑफ पावर में यूनिवर्स 7 का लीडर था। लेकिन अपने परफेक्ट जी फाइटर का iq unfortunately Gohan जैसा नहीं होगा, बल्कि हमारे परफेक्ट जी फाइटर का iq होगा, जिसने ड्रैगन रेडार कंपास बनाया, साइंस का बैटल आर्मर उसने अपग्रेड किया, उसने अपने फ्यूचर में खुद की ही बनाई हुई टाइम मशीन को रेप्लिकेट किया, फिर उससे और भी अच्छा बनाया, और तो और उसने बहुत सारे स्पेसक्राफ्ट बनाए जिसमें बहुत ही ज्यादा खतरनाक पावर्स थी। तो अब तक तो तुम लोगों ने गेस कर ही लिया होगा। तो अपने perfect z fighter का IQ होगा बुल्मा जैसा। अब नेक्स्ट पैरामीटर वो है जिसके लिए dragon ball बहुत लोगों का फेवरेट एनिमे है। इस पैरामीटर के लिए लोग जान दे देते हैं क्योंकि अगला पैरामीटर है पावर। तो देखो बहुत सारे पावरफुल जी फाइटर्स थे जैसे goku, vegeta, jiren, लेकिन इनसे भी पावरफुल एक फाइटर था अपना लेजेंडरी super saiyan broly, जिसका पावर लेवल उसके गुस्से के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। उसके इस डेडली लुक ने फ्रीजा तक की पैंट गीली कर दी थी। लेकिन फिर भी हमारे perfect z fighter की पावर broly जैसी नहीं होगी क्योंकि broly से भी पावरफुल एक फाइटर था, वो है the ultimate fighter, the chosen one by the great Akira sir himself, Goku का जायज बेटा गोहान, जिसने एक नहीं बल्कि दो बार अपने आप को मेन प्रोटैगनिस्ट प्रूव किया है। एक तो जब वो super saiyan 2 बना था और एक जब वो गोहान बीस्ट बना था। दोनों में ही उसका पावर लेवल बहुत ही ज्यादा हाई था और दोनों ही टाइम उसने सेल को हराया। तो देखो पावरफुल होने का मतलब ये नहीं है कि वो अपने अपोनेंट को हरा ही देंगे, मतलब कि जरूरी नहीं है broly और गोहान goku vegeta को हरा ही देंगे, लेकिन उनके पास अभी सिर्फ पावर उनसे ज्यादा है, इसीलिए अपने perfect z fighter का पावर लेवल होगा गोहान जैसा। अब नेक्स्ट पैरामीटर है Stamina. तो देखो इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि मास्टर रोशी का Stamina सबसे ज्यादा है। तो देखो इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि एंड्रॉइड्स का Stamina अनलिमिटेड होता है। तो अब जब सारे एंड्रॉइड्स इंक्लूडिंग परफेक्ट सेल और सेल मैक्स Stamina अनलिमिटेड ही है, तो क्यों ना अपन अपने perfect z fighter के लिए परफेक्ट सेल को चूज करें। तो देखो Stamina तो हम कितनी देर तक टिक पाते हैं उसे बोलते हैं, लेकिन ड्यूरेबिलिटी का मतलब होता है कि हम अपोनेंट्स के अटैक्स को कितना झेल सकते हैं। सिंपल भाषा में Stamina लड़के का होता है और ड्यूरेबिलिटी लड़कियों की। तो dragon ball यूनिवर्स में मोस्ट ड्यूरेबल फाइटर्स थे broly, जो goku और vegeta के super saiyan ब्लू के अटैक्स को भी ऐसे झेल रहा था जैसे कोई मच्छर तुम्हें काट रहा हो। फिर अपना पिकोलो, जिसके पास बहुत ही अच्छी रीजनरेशन की पावर है, लेकिन इनसे भी ड्यूरेबल एक फाइटर था और वो था माजिन बू। वो ज्यादातर अटैक्स को तो बाउंस बैक ही कर देता था और तो और उसकी रीजनरेशन की पावर भी पिकोलो से ज्यादा है, इतनी ज्यादा कि उसके अगर 1000 टुकड़े भी कर दिए जाए तो वो उससे भी वापस आ जाएगा। उसके पास जो मैजिक है उससे वो ट्रांसफॉर्म भी हो सकता है, जिससे वो और आसानी से एनिमीज के अटैक को सहन कर लेता है। इसीलिए अपने perfect z fighter की ड्यूरेबिलिटी होगी माजिन बू जैसी। अब अपने perfect z fighter को फॉर्म मिल गई, रेस मिल गई, स्पीड मिल गई, IQ मिल गई, पावर मिल गई, Stamina मिल गया और तो ड्यूरेबिलिटी भी मिल गई। लेकिन अगर उसकी फाइटर बनने की इच्छा ही नहीं होगी तो इन एबिलिटीज का क्या वो अचार डालेगा। इसीलिए अपने perfect z fighter की फाइटर बनने की भी एक विल होनी चाहिए। तो बहुत सारे स्ट्रॉन्ग फाइटर will वाले फाइटर्स थे, जैसे अपना goku, जिसका कैरेक्टर अब सिर्फ फाइट्स के अराउंड ही होता है। फिर टीएन सिनान, जो बहुत अच्छा मार्शल आर्टिस्ट बनना चाहता था, उसने अपनी विल का सबूत तब दिया जब उसने सेमी परफेक्ट सेल को उससे पावरफुल होने के बावजूद भी फाइट्स करता रहा। और Tien seriously one of the most underrated character है। फिर परफेक्ट सेल, जिसने अपनी काबिलियत प्रूव करने के लिए टूर्नामेंट तक रखवाया, लेकिन इनसे भी स्ट्रॉन्ग फाइटर will वाला एक फाइटर था और वो था अपना prince of all Saiyans Vegeta.
तो देखो वो vegeta है और क्योंकि वो vegeta है इसीलिए अपने perfect z fighter की फाइटर will होगी vegeta जैसी। अब फाइटर बनने की विल तो मिल गई, लेकिन अब फाइटर बने रहने की भी एक विल होनी चाहिए। मतलब कि फाइट्स के बीच में इमोशनलेस रहना, फ्रस्ट्रेट ना होना, फालतू में गुस्सा ना होना, कामली अपनी फाइट्स पे फोकस करना। अब देखो ki control कोई अलग से पैरामीटर नहीं है, क्योंकि वो इमोशनल रेजिलियंस का ही पार्ट है। क्योंकि जितना तुम काम और फोकस रहोगे उतना ही तुम अपनी की को कंट्रोल कर पाओगे। तो देखो फ्रीजा और vegeta की इमोशनल रेजिलियंस बहुत अच्छी है, लेकिन परफेक्ट नहीं है, क्योंकि वो अपने टेम्परामेंट को खो देते हैं एक पॉइंट के बाद। लेकिन गोहान का केस थोड़ा अलग है, वो टेम्परामेंट को खो के उसे डायरेक्ट अपनी पावर में बदल देता है। लेकिन गोहान को ऑलरेडी हम पिक कर चुके हैं, फिर भी गोहान से भी हाई इमोशनल रेजिलियंस वाले फाइटर थे जैसे goku, मास्टर रोशी और jiren. ये तीनों ही फाइट्स के दौरान एकदम काम रहते थे, फाइट्स के दौरान सोच समझ कर अपने डिसीजंस लेते थे, कभी भी एंगर और फ्रस्ट्रेशन को हावी नहीं होने देते थे। और मास्टर रोशी तो अपनी परवीनेस को भी फाइट्स के दौरान हावी नहीं होने देते थे। तो मास्टर रोशी तो ऑलरेडी अपने perfect z fighter के सेंसे हैं। अब बात रही goku और jiren की, तो मुझे jiren का ki control, एंगर कंट्रोल मतलब कि इमोशनल रेजिलियंस थोड़ा सा ज्यादा लगा अभी के लिए, क्योंकि अभी goku एनिमे के अंदर ट्रू ultra instinct को अचीव नहीं कर पाया है, इसीलिए अपने perfect z fighter की इमोशनल रेजिलियंस jiren जैसी होगी। अब नेक्स्ट पैरामीटर है टेक्निक्स, जैसे कामेहामेहा, स्पिरिट बॉम्ब। तो देखो बहुत सारे अच्छे फाइटर्स थे जिनकी टेक्निक्स नेक्स्ट लेवल थी, जैसे अपना goku जिसके पास कामेहामेहा, स्पिरिट बॉम्ब और कायोकेन जैसी खतरनाक टेक्निक्स थी। फिर कामेहामेहा के क्रिएटर अपने मास्टर रोशी जिनके पास कामेहामेहा के साथ साथ hypnosis, telepathy, evil containment wave जैसी ही खतरनाक टेक्निक्स थी। लेकिन इन दोनों से भी अच्छी टेक्निक्स माजिन बू के पास थी, जो बहुत ही खतरनाक मैजिक यूज कर सकता था, जिससे वो अपने एनिमीज को कैंडी बना सकता था, दूसरों को हील कर सकता था, दूसरों के अटैक्स को भी वो इंस्टेंटली सीख सकता था, और तो और वो दूसरों को एब्जॉर्ब भी कर सकता था, जिससे वो और स्ट्रॉन्ग बन जाता है। लेकिन फिर भी अपने perfect z fighter के पास बू जैसी टेक्निक नहीं होगी, क्योंकि बू से भी खतरनाक टेक्निक्स एक फाइटर के पास थी, क्योंकि उसके पास टाइम स्किप की बहुत ही ज्यादा खतरनाक टेक्निक थी। हाँ, मैं पर्पल हिट की ही बात कर रहा हूँ, जो फाइटर्स को मच्छर की तरह मार देता है, अपने हर असैसिनेशन के टास्क को वो कंप्लीट कर लेता है। वो तो टूर्नामेंट में किसी को किल नहीं कर सकते थे, इसीलिए उसका 100% हमने टूर्नामेंट में नहीं देखा। उसके बावजूद भी वो टूर्नामेंट में बहुत अच्छे से लड़ा। उसके किलर इंस्टिंक्ट, टाइम स्किप और असैसिनेशन की टेक्निक्स के कारण ही हम अपने perfect z fighter की टेक्निक्स हिट जैसी रखेंगे। अब टेक्निक्स, Stamina, पावर, Durability जैसे लगभग सारे पैरामीटर्स तो अपने जी फाइटर को मिल ही गए हैं, लेकिन इन सभी को एक साथ और बहुत ही अच्छे से भी यूज करना आना चाहिए। तो इसी को बोलते हैं कॉम्बैट एडेप्टेबिलिटी। और इसमें किसी को भी डाउट नहीं होना चाहिए कि इस पैरामीटर में हम किसे चूज करने वाले हैं, क्योंकि ये फाइटर है अपने dragon ball का main protagonist, the saviour of the world, goku जो अपनी हर फाइट्स में अपना 100% देता है। वैसे तो इसकी IQ 0 है, लेकिन फाइट्स के दौरान इसकी IQ 500 पहुंच जाती है। अब तो उसके पास मास्टर्ड ultra instinct भी है और साथ ही में इंस्टेंट ट्रांसलेशन भी है, जिससे वो अच्छे से डोज भी कर सकता है। उसकी इंटेंस ट्रेनिंग के कारण उसकी मोबिलिटी भी बहुत ज्यादा अच्छी है। इमोशनल रेजिलियंस भी goku का अच्छा है। उसके अटैक्स कामेहामेहा, स्पिरिट बॉम्ब बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। इसीलिए अपने perfect z fighter की कॉम्बैट एडेप्टेबिलिटी होगी goku जैसी। अब अपने perfect z fighter के पास वो सब कुछ है जो उसे परफेक्ट बनाता है। लेकिन जैसे dragon ball के राइटर्स ने Potential वर्ड का ट्रेडमार्क करवा रखा है, जिससे किसी भी फाइटर को प्लॉट आर्मर मिल जाता है, जिसके कारण उनका इंस्टेंट ग्लो अप हो जाता है, तो अपने perfect z fighter के पास भी Potential होना चाहिए। तो dragon ball में 5 ऐसे कैरेक्टर थे जिनका Potential बहुत ज्यादा अच्छा है। पहला तो है ऊब, जो किड बू का रीइंकार्नेशन है, लेकिन बेचारा प्लॉट आर्मर के कारण ग्लो अप की जगह एक्सटिंक्ट हो गया।
अब मिलता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ है।
फिर अपने फ्रीजा और गोहान, जिन्हें हम फॉर्म और पावर में ऑलरेडी ले चुके हैं। और लास्ट में आते हैं दो लेजेंडरी सुपर सैयंस। एक तो है यूनिवर्स 6 से केल, जिसके पास अच्छा Potential है, लेकिन अपने यूनिवर्स 7 के broly जितना नहीं, क्योंकि जिसके जन्म होते ही उसके रेस के मेंबर उससे डर कर उसे निकाल दें, जो 48 साल तक एक अननोन प्लेनेट पे सरवाइव कर ले, जो super saiyan ब्लू goku और vegeta को एक साथ पीट दे, उसको मारने के लिए super saiyan ब्लू गोजेटा बनना पड़े, तो उसका Potential तो 56 फाड़ के ही होगा। इसीलिए अपने perfect z fighter का Potential होगा broly जितना। तो हमारा perfect z fighter कुछ इस तरीके का होगा, जिसके पास गोल्डन फ्रीजा फॉर्म होगी, यूनिवर्स 6 की सैयन रेस होगी, साथ साथ मास्टर रोशी उसके सेंसे होंगे, डिस्को जैसी स्पीड होगी, बुल्मा जैसी IQ होगी, गोहान जैसी पावर होगी, परफेक्ट सेल जैसी Stamina होगी, माजिन बू जैसी Durability होगी, प्रिंस vegeta जैसी फाइटर बनने की विल होगी और jiren जैसी फाइटर बने रहने की विल होगी, हिट जैसी एबिलिटीज होंगी, goku जैसी कॉम्बैट एडेप्टेबिलिटी होगी और broly जैसा Potential होगा। और अब इन सभी पैरामीटर्स को अगर हम मिला दें तो वो फाइटर होगा ui यामचा। तो बस यही है अपना perfect z fighter. आपको ये कैसा लगा वो मुझे कमेंट्स में जरूर बता देना, और ऐसी ही और भी वीडियोस देखने के लिए इन वीडियोस पे क्लिक भी कर लेना।
I believe I can touch the sky.